आज की भाद दोड़ भरी जिंदगी में हसने के लिए वक्त निकाल पाना बहुत मुश्किल है इसी को ध्यान में रखते हुए फरिदाबाद के भूपानी लालपुर गाउं मिस्थित सत्यूग दर्शन ट्रस्ट की ओर से वसुंधरा परिसर में हसन हसाया नामक कारकरम का आयोजन किया गया जिसकी थीम थी रोना जुकना छोड़, हसो और हसाओ और सदा सत्चित आनंदो सरूप पनो लोग इस मंत्र को सत्यूग दर्शन ट्रस्ट और उसके मार्ग दर्शक शिरी सजन जी के सानिध्य में लंबए समय से हासिल कर रहे हैं सत्यूग दर्शन ट्रस्ट ने फरिदाबाद में इसी मकसद को केंद्र में रखते हुए एक आयोजन किया जिसमें देश भर के लोग शामिल हुए जिसमें जिसमें क्रॉछू को An록 म सुट और के कि लीज़ काaiीजिक लुट स्दू है कि लुट सक का भाना सब मारा अशना सक कि लाल जा सूए भर मारा इंदना पांना करता है सत्युक दर्शन ट्रस्ट की ओर से हसन हसया कारिकरम कायोजन किया गया जिसका मकसद था हसते रहो, खुश रहो और दूसरों को भी खुश रहने दीजे कारिकरम की शुरुआत ननहे बाल कलाकारों की तरस्तुफी से हुई कारिकरम की शुरुआत नन्हें रहो, नतने की शक्राविय रहने लिहां कारिकरम की शुरुआत नन्हें आए पर देकरम की शुरुआत नन्हें — आहे शुफी ARResظ कारों Прalnız одного म्रुआत पर दोंते रहां की खुएंओर को गयोशित से हुएंदיהccionesनित इस अवसर पर ट्रस्ट के मार्ग दर्शक श्री सजन जी भी मौचूद रहे कारिकरम की शुरुवाद दीप प्रज्वलित कर की गई श्री सजन जी ने कारिकरम की शुरुवाद कुछ इस अंदाज में की कारिकरम में प्रदेश और देश के कोने कोने से लोग पहुँचे थे जिनका मकसद था हसना और हसाना कारिकरम की पहली प्रस्तुती प्रसन्नता को पर्मानंद तक पहुँचाने के उस रास्ते पर आधारित थी जिसमें प्रसन्नता आनंद में और प्रफुलता के पैमाने तक पहुँचते हुए पर्मानंद तक पहुँचती है जो जीवन में हसी और खुशे का चरम है प्रसन्नता से पर्मानंद तक खोचने के सफर को मंच पर सत्युग दर्शन ट्रस्ट वसुन्धरा के छात्रों ने विशेश प्रस्तुती कर पेश किया इस पहली प्रस्तुती में दिखाया गया कि दैनिक जीवन में महज एक हसी के लिए तरस्ता व्यक्ति किस तरह अपनी प्रसन्नता को पर्मानंद तक पहुचा सकता है स्थित हो जाना यानि रूप, रंग, रेखा से रहित हो जाना आशे यह है कि इस अवस्था में पहुचकर तीनों तापों का रोड मिट जाता है पर्मानंद को ब्रमानंद भी कहा गया है ये प्रस्तुती बताती है कि पर्मानंद मानव जीवन का मुख्य धे है और इसी की प्राप्ती का वरणन नहीं किया जा सकता प्रसन्दा पर्मानंद तक पहुचने की पहली सीवी है आनंद और प्रफुलता से होते हुए ही कोई सजन पर्मानंद को पाता है ये प्रस्तुती लोगों में खुश रहने और खुशी बाटने की अलक लोगों में जलाती रही आप समझ गये होगे, आपको अंदाजा लगया होगा कि हसना हसाना ये आज़े मात्रिक हुए रोना जुकना छोड़कर हसने और खुश रहने के लिए प्रेरित करते इस कारक्रम में वैसे तो सभी पर्पॉर्मेंसे खास थी लेकिन अंबाला से आई छात्राओं की एक प्रस्तुती ने जैसे सब का दिल जीत दिया इस पेशकश का कहना था कि सजनावे हसले हसले जस्तिए इनियाई, जस्तिए ए सम्तिए इनियाई आज के जीवन में जहां किसी के पास बात करने का भी वक्त नहीं है वहाँ एक पल ठहर कर हसने और खुश रहने की बात बेमानी लगती है और रही बात दूसरों को हसाने की तो ये काम तो असंभव मालूम होता है लेकिन अमबाला से आई इन कलाकारों ने हसने और हसाने का ही संतेश दिया इत बात से वजरी मिद्यानि आई लगत शकसे भुशिए ने रिट्यानिळा एसने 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 सेचिन आपी गीत के बोल और संगीत ने लोगों को जूमने पर मजबूर कर दिया हो जूमने को जूमने ञे किनके लंग फ्या ठाट कर दे कि लो और में बोल कि दी Rain और यही इस कारक्रम का उद्देश भी था इस गीत का संदेश था कि सिर्फ खुश रहना या हसना ही मानव जीवन नहीं है बलकि दूसरों को हसाना और दूसरों को हसता देख खुद खुश रहना ही मानव जीवन को सार्थक बनाता है सत्युक दर्शन ट्रस्ट द्वारा आयुचित इसकारक्रम की पुछ प्रस्थुतियां ऐसी जिनका संतेश था रोते हुँँ को कैसे हसाया जाए खुश रहने के लिए एहंकार त्यागना बहुत जरूरी है हस्ते रहने के सफर में जो कदम से कदम मिलाएगा वो लिश्चित इमन्जिल पाएगा और मन्जिल है खुश रहना और पर्मानंद को प्राप्त करना आज बहुत कम लोग ऐसे मिलते हैं जो खुद भी हसते हैं और दूसरों को भी हसाते और खुश रहने की प्रेणा देते हैं ऐसे लोगों को हस्मुक, चहलबाज, हास्सिप्रेमि, मस्खरा, विदूशक जैसे कई नामों से जाना जाता है रोते हुओं को कैसे हसाएं, मुर्जाय दिलों को कैसे हर्शाएं का ज्यान बाढ़ते इस प्रस्तुती के अलाबा, खुश रहने के लिए त्यागों खुदी नामक अन्य प्रस्तुती का मंचल किया गया इवन में अपना कुद्धा इवन में अपना कुद्धा जालंधर से आये इन कलाकारों ने बहतरी इन धंग से इसे मंच पर प्रस्तुत किया खुश रहने के लिए अपनी खुदी यानि एहंकार को त्यागना बहुत जरूरी है लेकिन आज कितने लोग ऐसे हैं जो अपना एहंकार त्याग पाएंगे खुशी का माला खुशी ही मात दिना यहे सबसी बड़ा उपकार जो खुशी को आख्म साथ कर लीता वही होता ही सचन भाव का हसन हसय या नामा कारिक्रम की थीम भी रोना जुकना छोड़ हसो और हसाओ और सदा सत्चित आनंद स्वरूप में बने रहो कारिक्रम में तरह तरह की परफॉर्मेंस हुई जिन में खुश रहने के तरीके सिखाती कुछ अनोखी प्रस्तुतियां भी थी माईम और दोहों के अलावा खुश रहने पर एक विशेश प्रशनोतरी प्रस्तुति का भी मंचन किया गया जिसमें खुश रहने के दर्जनो फाइदे गिनाए गए हसी कितनी तरह की होती है इसी सवाल का जवाब एक माईम के माध्यम से सत्युक दर्शन ट्रस्त वसुंधरा के चात्रों ने दिया वह या तो दूसरों की खामियों वा मुर्धा पर हसता है या पिर दूसरों को मुर्ध बना कर या उन्हें लक्ष मान कर सब को हसाने के उद्धिश से हसता है उसकी हसी अधिकतर दूसरों पर आशित होती है वह वह अधिकांशत है अहमकारवश और ईशावश दूसरों को नीचा वा मुर्ध जदलाने के लिए उनके अवगुनों गलतियों वा अक्षमताओं पर हसता है इस प्रकार के हास्य के अंदरगत व्यत्यों की समान रूप से भागी दारी माईम के माथ्यम से हसी के प्रकार बताने के अलावा कुछ प्रसनता दोहों ने भी कारिक्रम में चार चांद लगा दिये दोहे भी खुश रहने और हसने का ज्यान बाटते रहे जिसी का दिए के सन्नी हु सेदा इति करी करी बही बाटते जिसी का दिए के सन्नी हु सेदा इति करी करी बही बाटते लेकिन इन संगीत में और धार्मिक प्रस्तुतियों के अलावा भी हसने हसाने और खुश रहने से जुड़ा कोई सवाल रह गया हो तो उसके लिए भी एक सवाल जवाब प्रस्तुती का मंचन किया गया जिसका उद्देश था खुश रहने के सभी फायदे बताना फिर चाहे वो शारिरिक फायदे हो या मानसे हसना शारिरिक स्वस्तता के लिए सर्वोतन टॉनिक है क्यूंकि इससे हर सुख्श में बिंदू और उस बिंदू से जोड़े हर अंप्रतीयंका गया हो जाता है हम जानना चाहते हैं कि हर अंप्रते का वयां किस तरह हो जाता है वे ज्यानिकों के मता नुसार हमारे शरीर की सभी सुन्वेदशी लाणिया आपस में जुड़ी होती है इसलिए भैजन्ता, दुख सु, ईश्रा फ्रेव, सहियों के यों आदिते संपन्द सुन्वेद्णाओं को प्राफ करते ही नावके बस सारा शरीर अपीदू हमारा मांसिक सर्विय के प्रभावित होता है यह प्रदिक्रिया प्रियान्ता संपन्वेद्णा के कारव शरीर ने हुए रासाइनिक स्क्राव यानी हामोनिकल से क्रीशन में निर्भर करती है खुश रहना आपका जन्मुस्द्ध अधिकार है कारिक्रम की सभी प्रस्तुतियों का एक हिसार है कि रोना जुकना छोड़ हसो और हसाओ